सबको एक बात के साथ एनकरेज करना चाहता हूँ कि प्रभु यीशु जल्दी आने वाला है और इसलिए हमें उसके आगमन के लिए तैयार रहना है। और प्रभु के आने पर प्रभु हमसे एक ही सवाल पूछेगा कि हम अपने मसीही जीवन में कितने वफादार रहे हैं। उस पर विश्वास करने वाले, सब विश्वास करने वाले, कम विश्वास करने वाले और ज़्यादा विश्वास करने वाले सब प्रभु के साथ बादलों पर उठा लिए जाएंगे और संसार समाप्त हो जाएगा। उस समय पर इस बात का कोई मायने नहीं रहेंगे कि हमने दुनिया में कितनी तरक्की हासिल की है और कितना पैसा कमाया है। ये भी नहीं कि हमने कितना नाम कमाया है, ये भी नहीं कि हमने हमारे बच्चों के लिए क्या छोड़ा है। एक ही चीज़ आपका दिल तड़प तड़प के चाहेगा उस दिन जब आप प्रभु को बादलों पे आता हुआ देखेंगे, और उस दिन आपके मन की इच्छा ये होगी कि इस प्रभु को मैंने धरती पे प्रेम क्यों नहीं किया जो मेरे समर्पण के योग्य है। और इसलिए हर संडे जब वचन प्रचार होता है, जब आप रोज़ खुद बाइबल पढ़ते हो, जब आप रोज़ प्रार्थना करते हो, हर एक जो मौका हमारा हमारा जो आमना सामना होता है वचन के साथ, वो आमना सामना परमेश्वर के साथ होता है। और हर बार जब तक हम इस धरती पर जीवित हैं, प्रभु बस हमें मौका देता है, बार बार मौका देता है। वो हमें धिक्कार कर या धक्का मारकर हमें दूर नहीं करता, बट वो प्रेम के साथ हमारा इंतज़ार करता है कि हम उसको समझें कि वो हमसे कितना प्रेम करता है। और सच्ची शांति और खुशी प्रभु में है, सिर्फ प्रभु में है। सच्चा प्रेम सिर्फ प्रभु का है। जो खुशियां हम ढूंढते हैं संसार में अलग अलग चीज़ों में, वो खुशियां प्राप्त करके भी हम खुश नहीं होते, क्योंकि वो चीज़ें हमें खुश नहीं कर सकती। संसार की चीज़ें खुश नहीं कर सकती। हम सब ये जान लें, बुद्धि इसमें है, परमेश्वर का भय मानो। यही बुद्धि है। यहां से बुद्धि की शुरुआत है, यहां से जीवन की शुरुआत है। तो मेरे प्रियो, प्रभु यीशु जल्द वापस आने वाला है और हम इस तैयारी में रहें। जब प्रभु आएगा हम उसके लिए जागते हुए और इंतज़ार करते हुए पाए जाएं, ना कि भटके हुए संसार के अंदर। इसलिए प्रभु से प्रेम करो और प्रभु को खोजो।
आप में से वो लोग जो बहुत कम पढ़े लिखे हैं, परमेश्वर आपसे बहुत प्रेम करता है और परमेश्वर आपको वो सिखा सकता है थोड़े से दिनों में जो ज्ञानी लोग पढ़ लिख कर भी नहीं जानते हैं। इसलिए आप प्रभु को पुकारें। पवित्र आत्मा आपके अंदर कैसे काम करेगा, आप अद्भुत हो जाएं, आप हैरान हो जाएंगे। ऐसा अद्भुत काम वो आपके अंदर करेगा। आज परमेश्वर इंतजार कर रहा है और तलाश कर रहा है ऐसे लोगों की जो उसके खोजी हैं, जो उसके प्यासे हैं। आपको इस संसार से प्रेम नहीं करना, इस संसार से बच के रहना है। इस इस संसार का जो देवता है शैतान, उससे बच के रहना है, झूठ से बच के रहना है। जो धोखा शैतान जिसमें हमें डाल देता है, जिस धोखे में, उस धोखे से हमें बचना है और परमेश्वर को हमें फॉलो करना है, परमेश्वर को ढूंढना है। बहुत बार हम अपने जीवन के आ, बहुत से लोग अपने जीवन का बहुत सारा पोर्शन गवा देते हैं। बहुत सारे साल, पाँच, दस, पंद्रह साल लोग वेस्ट कर देते हैं और गलत चीज़ों की दौड़ में लगे हैं और फिर अंत में पता चलता है कि हमें तो प्रभु ही चाहिए था, चलो वापस प्रभु के पास चलते हैं। और खुदा का धन्यवाद हो कि वो वापस बुला देता है, क्योंकि वो तो मौका दे रहा है हमें, पर हमें दुख होगा कि हमने इतना समय क्यों बर्बाद किया। तो आज सब सुनने वालों को मैं यही आ, मेरे मन में है बताने के लिए आपको कि आप परमेश्वर से प्रेम करें, परमेश्वर का अनुसरण करें, उसके भय में जिएं और अपने अपने जीवन में आ, जो आपसे आपसे ज़्यादा प्रेम करते हैं प्रभु को, जो आपके अगुवे हैं, आपके कलीसिया के पुराने लोग हैं, या कलीसिया के वो लोग जो आपको पता है कि ये आदमी ना हमारे चर्च में, ये भाई या ये बहन परमेश्वर से बहुत प्यार करता है, आप उसके साथ साथ रहो। अपनी दोस्तियां चेक करो, कैसे दोस्त हैं आपके। अगर आपके दोस्त आपके साथ गलत बात करने वाले, मजाक करने वाले, भद्दा मजाक करने वाले, हंसने खेलने वाले, खाने पीने वाले, गाली गलोच करने वाले, तुरंत अपनी संगति को निक-, वहां से निकल जाओ। आपका कोई नुकसान नहीं होगा, आपकी आत्माओं का और आपके परिवारों का, आपके बच्चों का बड़ा फायदा हो जाएगा अगर आपने गंदे दोस्तों का साथ छोड़ दिया। ये आपके लिए कुछ नहीं करेंगे, ये सिर्फ आपके साथ, ये आपको खा रहे हैं एक तरीके से, आपको पता भी नहीं चल रहा। ये वो उस छोटी सी चींटी के समान है जो हमें दिखती नहीं है लेकिन जो नुकसान कर रही है हमारे शरीर के अंदर। आपकी, आपकी दोस्तियां, आपकी संगति बहुत मैटर करती है कि आप अंत में कहाँ पहुंचोगे। इसलिए अच्छी संगति में रहें, हर तरह के बुरे दोस्तों को छोड़ दें और उनके मसीहा बनने की कोशिश मत करें और बुरे दोस्तों का साथ छोड़ दें और इस बहाना का, इस बहाने का इस्तेमाल भी ना करें कि हम तो उनके साथ रहेंगे तभी तो हम उनको प्रभु में लेकर के आएंगे। इस तरह के धोखे में अपने आप को मत रखो। आप किसी को बचा नहीं सकते, आप और मैं किसी के मसीहा नहीं हैं। इसलिए बहाना ढूंढकर हम गलत दोस्तियों में ना जाएं।
जो नौजवान हैं, इस बात को कान खोल कर सुन लें, परमेश्वर की आवाज को सुनें। सब नौजवान जिनकी शादी नहीं हुई है, सिर्फ उससे शादी करें जो प्रभु को जानता है। अगर आपकी शादी पांच साल लेट हो जाएगी, घबराओ मत। बीस इक्कीस साल में आपकी शादी नहीं हो रही है, इतना घबराने की जरूरत नहीं है। माँ बाप जिनके जवान बच्चे हैं, घबराओ मत, हमारे बच्चों की शादी नहीं हो रही है। ये शादी एक संसारिक चीज है जिसको हम इस्तेमाल करते हैं परमेश्वर की महिमा करने के लिए, लेकिन स्वर्ग में कोई शादियां नहीं होंगी। आपके जीवन का अंतिम मकसद ना शादी करना है, ना बच्चे पैदा करना है। आपके जीवन का एकाएक मकसद परमेश्वर की महिमा करना है, जो हम बिना शादी किए भी कर सकते हैं और जो हम बिना बच्चों के भी कर सकते हैं। इसलिए नौजवान लोग, हर प्रकार के, अगर आप किसी ऐसे संबंध में हो जहां कोई प्रभु आपका, जिसको आप प्यार करते हैं या कोई आपको प्यार करता है, अगर वो प्रभु में नहीं है तो आप गड्ढे में मत गिरें। आप तुरंत फैसला लेकर प्रभु से मदद मांगकर उस रिश्ते को काट दें, उससे बाहर आ जाएं। अपने अविश्वासी जीवन साथी के साथ और अविश्वासी जीवन साथी के कारण नर्क में जाने से अच्छा है कि हम धरती पर कुंवारे रहें लेकिन स्वर्ग में पहुंच जाएं। इसलिए इस, आ, इस दुनिया के झूठे प्यार में मत पड़ें। सिर्फ जो प्रभु को प्रेम करता है, सिर्फ उसी के साथ आप शादी का सपना देख सकते हैं, सब नौजवान। और दूसरी बात, अपने चाल चलन को सीधा रखें। अपने चाल चलन को ऐसा रखें कि उससे परमेश्वर का नाम खराब ना हो, उससे कलीसिया का नाम खराब ना हो। अगर आप किसी मसीही जन से भी प्रेम करते हैं तो ध्यान रहे कि आप सब कुछ बड़े आदर के साथ, बड़ी महिमा के साथ आप कीजिए। बाइबल बताती है कि तुम्हारे अंदर, तुम लोगों के अंदर शादी बड़ी बड़ी आदर की बात समझी जाए। तो शादी कोई खेल नहीं है। आप बड़े आदर के साथ कलीसिया में, कलीसिया के अगुवों का और परमेश्वर का और कलीसिया के लोगों का आशीर्वाद प्राप्त करके आप शादी करने के बारे में सोचें। कभी भी किसी और गलत तरीके का या शॉर्टकट का इस्तेमाल करके अपने जीवन को कलंकित मत करें। परमेश्वर के नाम को भी आप आ, खराब होने से आप बचाएं। आपकी जिम्मेदारी है। आप प्रभु को लेकर चलते हैं, आप प्रभु को उठाकर चलते हैं संसार में। इस संसार में अब प्रभु यीशु मसीह किसी को नजर नहीं आते, कोई प्रभु यीशु मसीह को नहीं देख सकता, लेकिन हमें देख सकते हैं लोग। और परमेश्वर चाहता है कि हमारे अंदर मसीह को हम धारण करें, और जितना ही हम अपने चरित्र में, अपने चाल चलन में, अपने सोच विचार में जितना ही हम मसीह को धारण करेंगे तो लोग हमारे अंदर मसीह को देखेंगे। और इसी को हम कहते हैं मसीह आज भी इस धरती पर जिंदा है, क्योंकि वो आपके अंदर काम कर रहा है और उसने आपका जीवन बदल दिया है। और अगर नहीं आपका जीवन बदला है, घुटनों पर आकर रो रो कर गिड़गिड़ाकर प्रभु से बोलो कि प्रभु तो मुझे बदल दे, क्योंकि बदल भी आप अपने आप को अपनी ताकत से नहीं सकते, ना अपनी सोच से बदल सकते हो, ना अपनी मेहनत से बदल सकते हो। बदलने के लिए पवित्र आत्मा चाहिए। और पवित्र आत्मा जब हमारे अंदर, हम अपने आप को पवित्र आत्मा से भर लेते हैं, जब पवित्र आत्मा के वरदान और पवित्र आत्मा के फल जब ये हमारे अंदर काम करते हैं तो लोगों को पता चलता है ये आदमी अलग है, क्योंकि हमारे अंदर पवित्र आत्मा ने काम किया है। इसलिए सब नौजवान अपने जीवन में बहुत ज्यादा परमेश्वर के भय में चलें। पति पत्नी, बाहर आप क्या करते हो, कलीसिया में क्या करते हो, समाज में आपका कितना नाम है, उससे ज्यादा जरूरी यह है कि आपके बच्चे माँ-बाप के बारे में क्या सोचते हैं। बाहर इज्जत और नाम कमाने से पहले अपने परिवार को शांति और प्रेम के साथ अपने परिवार में अपना जीवन जीना सीखें। पति अपनी पत्नी से प्रेम करे, गहरा प्रेम करे और अपनी पत्नी को समझे और अपनी पत्नी को ऊपर उठाए। अपनी पत्नी पर पाबंदियां लगा लगा कर, अपनी पत्नी पे शक करके, अपनी पत्नी पे अलग-अलग तरह के बातें बोलकर उनका जी, उनको दुख ना पहुंचाएं। सब पति अपनी पत्नियों से प्रेम करें और सब पत्नियां प्रार्थना वाला जीवन जिएं। चलते फिरते आपके मन से प्रार्थना निकले आपके पति के लिए, आपके बच्चों के लिए, आपके परिवार के लिए, आपके भविष्य के लिए और फिर आपकी कलीसिया के लिए, आपके चर्च के लिए। प्रार्थना वाली महिलाएं बन जाएं। आपकी पहचान हो, कोई आपको देखकर बोले ये प्रार्थना करने वाली महिला है। और अपने परिवार को आगे बढ़ाएं, अपनी जिम्मेदारियों को समझें, अपने पति की इज्जत करें, अपने पति का आदर करें और अपने पत्नी के, अपने पति के अधिकार में रहें और अपने परिवार को बड़ी शोभा के साथ अपने परिवार का संचालन करें। और बच्चे अपने माता-पिता की आज्ञा को मानें। बच्चे अपने छोटे बच्चे संडे स्कूल में जाएं, लगातार संडे स्कूल में जाएं, कभी भी संडे स्कूल को मिस ना करें। माँ-बाप बच्चों के साथ प्रार्थना करें, लगातार घर के अंदर प्रार्थना का माहौल बना के रखें।
वचन कहता है कि अपने आप को इस संसार की गंदगी से दूषित होने से बचाओ। आप जानते हैं प्रदूषण, जानते हैं पोल्यूशन, वो हमारे शरीर को कैसे खराब करता है, धुआं, समझते हैं आप ये सारी बातों को? उसी प्रकार हमारी आत्मा को भी ये संसार का जो मोह माया है, ये हमारी संसार के लिए, हमारी आत्मा के लिए पोल्यूशन है, प्रदूषण है। और बाइबल बताती है अपने आप को पोल्यूटेड होने से बच-, बचो, अपनी आत्मा को गंदी सांस से बचने के लिए हम लोग मास्क लगाना सीख गए हैं। हमें अपनी आत्माओं पर मास्क लगाना है। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? अपने आप को इस ऐसा संसार जो सड़ रहा है, इस सड़ते हुए संसार से बचाएं। आप जानते हैं एक सड़ी हुई चीज आसपास के सारे वातावरण को या चीजों को सड़, सड़ा सकती है। उसी प्रकार ये जो संसार की जो गंदगी है, संसार जिस रास्ते पर चल रहा है, संसार जिन चीजों का, जिन चीजों के पीछे भाग रहा है, ये सारी चीजें आपकी आत्मा को नुकसान पहुंचा सकती हैं और पहुंचा रही हैं, पहुंचा रही हैं। यदि आप उस रास्ते पर नहीं चल रहे हो जिस रास्ते पर अपना क्रूस उठाकर आपको चलने के लिए प्रभु ने बुलाया है।